दोस्तों, आपने फ़्लिपकार्ट या अमेज़ॉन से कभी तो कोई ना कोई चीज़ ख़रीदा होगा या नहीं ख़रीदा तो आपको इतना तो ज़रूर पता होगा कि अमेज़ॉन और फ़्लिपकार्ट जैसी वेबसाइटों से आप ऑनलाइन चीज़ें ख़रीद सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि अमेज़ॉन और फ़्लिपकार्ट जैसी वेबसाइटें e commerce के उदाहरण हैं। e commerce का फुल फॉर्म इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स होता है। यह वित्तीय बिजनेस ट्रांजैक्शन का जरिया है जो किसी इलेक्ट्रॉनिक नेटवर्क जैसे इंटरनेट पर किया जाता है। यदि आपके पास एक कंप्यूटर, इंटरनेट कनेक्शन तथा खरीदे गए माल का भुगतान करने का कोई जरिया हो या कोई ऐसी सेवा उपलब्ध हो तो आप e commerce में प्रतियोगी हो सकते हैं। इसके द्वारा आप वेब पर ही कोई वस्तु या सेवा खरीद सकते हैं। यदि आज तीन प्रकार के e commerce जो हैं वो चल रहे हैं, जिसमें पहला है ग्राहक या उपभोक्ताओं से व्यापार, उपभोक्ता और उपभोक्ता के बीच व्यापार। उपभोक्ता और उपभोक्ता के बीच के व्यापार का एग्जाम्पल क्या हो सकता है? ओला, जैसे हम ओएलएक्स की बात करते हैं, जहाँ पे हम उपभोक्ता होते हैं लेकिन हमारी कोई चीज़ पुरानी हो जाती है तो हम उसे बेच रहे होते हैं और कोई और उपभोक्ता उसे खरीद रहा होता है और हम अपने सामान को ओएलएक्स में ही बेच के अपग्रेडेड वर्जन ओएलएक्स से ही सेकेंड हैंड खरीद लेते हैं। तो नहीं, यहाँ पे बेचने वाला भी उपभोक्ता है और ख़रीदने वाला भी उपभोक्ता है। और ग्राहक और उपभोक्ता के बीच व्यापार जो e commerce में होता है उसका एग्जाम्पल कौन से हैं? वहाँ पे है अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट जैसी वेबसाइटें। साथ ही व्यापारी और व्यापारी के बीच में होने वाला व्यापार, व्यापारी और व्यापारी के बीच में होने वाले व्यापार के एग्जाम्पल कौन सी e commerce वेबसाइट की? अलीबाबा डॉट कॉम और India mart dot com, Udaan dot com या उड़ान जो ऐप है, जहाँ पे कोई होलसेलर अपना प्रोडक्ट इंडिया मार्ट के अंदर बेचता है और कोई रिटेलर इंडिया मार्ट से उस प्रोडक्ट को खरीद कर अपने रिटेल शॉप में उसको बेच रहा होता है। तो इस तीन तरह की e commerce वेबसाइट आज के समय में चल रही हैं। तो ये थे एग्जाम्पल और ये थे उनके प्रकार। उम्मीद है आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। मिलते हैं दोस्तों आगे ऐसी किसी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।